नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों आज का जो मैच है Sunrisers Hyderabad versus Rajasthan Royals, important match है। देखिए अब जो मैचेस जितने भी हो रहे हैं तो बड़े प्लेयर्स कंटिन्यू अब चलेंगे भी और चल भी रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा सिचुएशन को समझना है। सिचुएशन क्या है कि ग्रैंड लीग की अगर टीम बनती है, आप लोग सारे ग्रैंड लीग की टीम उठा लो। चलिए खैर हम लोग सीधा पॉइंट पे चलते हैं, मैं आपको पॉइंट से सारी चीजें समझा रहा हूँ। आइए चलिए सीधा स्क्रीन पे देखते हैं। ठीक है, सबसे पहले देख लेते हैं सनराइजर्स हैदराबाद राजस्थान रॉयल्स। ठीक है, पचासवां मैच है, दो मई साढ़े सात बजे से है और ये हैदराबाद के ग्राउंड पर है। ठीक है, हैदराबाद का होम ग्राउंड पर ये मैच हो रहा है। और देखिए मैं जो चीजें समझाने वाला हूँ वो क्या है। ठीक है, देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं तीन ड्रीम टीम। ठीक है, ये तीनों वो ड्रीम टीम है जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिली थी जब भी हैदराबाद के ग्राउंड पर मैच हुआ है। समझिएगा मैं आपको क्या यहाँ पर समझाने वाला हूं। ठीक है, जब भी जब कभी भी मैच हुआ है तो बड़े प्लेयर और छोटे प्लेयर के कॉम्बिनेशन को समझते हैं। ठीक है, देखिए यहां पर फर्स्ट जब मैच हुआ था तो आपको क्या लग रहा है इसमें से कौन ऐसा प्लेयर होगा, कौन ऐसा प्लेयर होगा जो सबसे लो सिलेक्शन परसेंट का होगा। यहां पर दो प्लेयर दिखाई दे रहे हैं, एक नमन धीर और दूसरा टिम डेविड। ठीक है, अब यहां पर एक और प्लेयर है, ये तीसरा जयदेव उनादकट, राइट। तीसरे मैच में देखते हैं यहां पे कौन हो सकता है। यहां पे एक अजिंक्य रहाणे, दूसरा शहबाज अहमद और तीसरा भुवनेश्वर कुमार, मोइन अली, और इनका थोड़ा सा सेम सेम होगा, बट यहाँ पर सिचुएशन को देखिएगा। यहाँ पर देखते हैं कौन हो सकता है। एक रजत रजत पाटीदार को भी हटा दे, जयदेव उनादकट, ठीक है, करण शर्मा और ये दो, टोटल चार खिलाड़ी। तो दोस्तों सबसे जो जरूरी बात है, यहां पर भी हम चार खिलाड़ी लेकर चल सकते हैं, मोइन अली को भी। ठीक है, तो अब सिचुएशन को समझिएगा कि क्या आपको क्या लगता है, बड़े प्लेयर तो चल रहे हैं, बड़े प्लेयर हर मैच में चल रहे हैं। तो अब जो सिनेरियो है, पचास मैच गुजर चुका है, मिड डे मतलब कि आधा मैचेस गुजर चुके हैं, थोड़ा सा मैच बचा हुआ है। तो अब जितने भी जो बड़े प्लेयर हैं, जिनके अंदर कैपेसिटी है, जिनके भरोसे टीम आगे बढ़ रही है, उनके परफॉर्मेंस लगातार अब हमें दिखाई देंगे। कभी कभार वो फ्लॉप होके जाएंगे। और जो छोटे प्लेयर जो कंटिन्यू परफॉर्म कर रहे थे, अब उनके चांसेज उतने ज़्यादा नहीं मिलेंगे। और हमें बस फोकस करना है उन ट्रम्प प्लेयर के ऊपर जो हमें अपने टीम में रखना है, और वो किसके बिहाफ पे रखना है, तो उन बड़े प्लेयर्स पे जिनके ना चलने के चांसेज हमें थोड़ा सा ज़्यादा दिखाई दे रहा है। देखिएगा, जब पहला मैच हुआ एसआरएच बैट फर्स्ट किया और यहां पर मैच जीती, हेनरी क्लासेन ड्रीम टीम आए, कैप्टन बने, और अभिषेक शर्मा, ठीक है, यहां पर भी हेनरी क्लासेन आए। लास्ट वाले मैच में, बेंगलोर वाले मैच में ये नहीं आए, यानी कि दो बार डीटी ये बने हैं। पैटर्न को समझते हैं, सबसे पहले हम लोग पैटर्न को समझते हैं। पैटर्न क्या कहता है? पैटर्न यही कहता है कि एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, ये आठवां भी हो सकता है, ठीक है, समझिएगा।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और इसमें से अगर मिलाकर देखा जाए तो सात से आठ, आठवां भी आएगा। इसके बाद एक, दो, तीन, चार प्लस चार, ये, ये पांचवा भी हो सकता है, ठीक है। समझिए कि जब भी यहाँ पर दो मैचेज हुए हैं तो यहाँ पर हाई स्कोरिंग मैचेज हुआ है और लगभग सात से आठ हमें बैट्समैन की जरूरत पड़ रही थी। लेकिन जो लास्ट का मैच हुआ था, यहाँ पर देखिए कि दो, तीन, चार, एक, पच्चीस पॉइंट दिए हैं तो वो भी बैटिंग से ही दिया होगा, मतलब विकेट कीपिंग से भी दिए होंगे। यहाँ पर देखिए स्वप्निल सिंह ने विकेट लिया था, रन बनाए थे पर विकेट भी लिया था, और कैमरन ग्रीन भी। तो टोटल हमें पांच से छह प्लेयर की ही जरूरत पड़ रही है ड्रीम टीम के पर्पज से देखा जाए तो। इसके बाद एक और चीज है जो हमें फोकस करना चाहिए, अभिषेक शर्मा जब भी ये मैचेज हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर ड्रीम टीम में आ रहा है। बहुत सारे हायर सिलेक्शन परसेंट है, बट यहाँ पर कुछ चेंजेस होंगे, यहाँ पर कुछ चेंजेस होंगे। इनमें से जो ये बड़े प्लेयर आपको दिखाई दे रहे हैं, जैसे ट्रेविस हेड हो गया, अभिषेक शर्मा हो गया, क्लासेन हो गया, हेड हो गया, ठीक है, यहाँ से मार्करम भी है, पैट कमिंस भी हैं, ठीक है। मार्करम देखिए दो बार कंटिन्यू डीटी बने हैं। इसके बाद आपके शहबाज अहमद भी दो बार इस ग्राउंड पर डीटी बने हैं, देख रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे पैट कमिंस भी है, जयदेव उनादकट भी यहाँ पर दो बार डीटी बनकर गए हुए हैं। बट दोस्तों कुछ चेंजेस तो होंगे, और वो क्या होगा, कैसे होगा, इसके बारे में पूरी डिटेल्स में आपको सारी चीजें आगे दिखाने वाला हूं। ध्यान से एक एक चीज देखिएगा और समझिएगा। अगर ये लोग बैटिंग ऑर्डर में कोई चेंज ना करे, कोई छेड़छाड़ ना करे, तो ही हम खेल पाएंगे। ये लोग बहुत ज्यादा छेड़छाड़ कर रहा है इस आईपीएल में, बहुत ज्यादा हो गया है, किसी को भी कभी भी भेजा जा रहा है। ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है, आपको भी पता है। मैं आगे बढ़ता हूं क्योंकि उसके बारे में मैं आपको आगे भी समझा दूंगा। बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट का, जो स्कोरिंग पैटर्न यहां पर किस तरीके से बनता है। यहां पर देखिए आरसीबी जो लास्ट मैचेज खेली दो सौ रन बना, इसके पहले सीएसके ने एक सौ पैंसठ बताए बनाए और इसके पहले सनराइजर्स हैदराबाद ने दो सौ सतहत्तर बनाए। आप देखिए यहाँ पर ऐसा नहीं है कि दो सौ सतहत्तर के बाद फिर यहाँ पर सीएसके ने भी दो सौ सतहत्तर बनाए, एक सौ पैंसठ गया, आरसीबी यहाँ पर दो सौ छह रन बनाई। कि यहाँ पर थोड़ा सा मिला जुला दिखाई दे रहा है। आज का मैच भी थोड़ा सा मिला जुला ही दिखाई दे रहा है। और विकेट्स की बात करें, थोड़ा सा विकेट्स पे ध्यान से देखा जाए तो देखिए स्पिनर्स को लास्ट के तीन मैच, हालांकि ये तीन मैच ही हुए हैं इस ग्राउंड पर, और उन तीनों मैच को देख, ध्यान से देखा जाए तो सिर्फ एक एक विकेट स्पिनर को मिला है, लेकिन फास्ट बॉलर को देखिए विकेट्स मिले हुए हैं। और अगर हम यहाँ पर ध्यान दें तो यहाँ पर भी फास्ट बॉलर्स को विकेट मिले हैं, बट सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स थोड़ा सा हावी हो रहे हैं इस साल जो आईपीएल हो रहा है इस ग्राउंड पे। देखिए पांच विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, जनसंख्या बढ़ती जा रही है।
पहले मैच में एक, दूसरे मैच में तीन, तीसरे मैच में पांच विकेट। तो कहीं ना कहीं स्पिनर्स भी यहां पर हेल्प मिलेगा और फास्टर्स और स्पिनर्स की दोनों मुकाबले जो होगा वो सिक्सटी फोर्टी का होगा, याद रखिएगा, ठीक है। सिक्सटी परसेंट फास्टर्स को, फोर्टी परसेंट जो है बॉलर्स को विकेट मिल सकता है। अब देखते हैं यहां पर चेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, समझिएगा। सनराइजर्स हैदराबाद ने दो सौ सतहत्तर रन बनाए तो मुंबई इंडियंस दो सौ छियालीस रन बनाई थी, चेस करते हुए लगभग पहुंची थी, चेज नहीं हुआ। सीएसके एक सौ पैंसठ रन बनाई तो सनराइजर्स हैदराबाद ने एक सौ छियासठ रन बहुत इजीली चार विकेट पर ही चेस कर लिया था। लेकिन जब आरसीबी यहां पर दो सौ छह रन बनाई तो फिर सनराइजर्स हैदराबाद एक सौ इकहत्तर रन बनाकर आठ विकेट पर रन चेज नहीं कर पाई। और अगर कंडीशन देखें तो इस ग्राउंड पर ज्यादातर मैचेस जो है वो चेज नहीं हुए हैं, जो यहां पर कंडीशन दिखाई दे रहा है। और उसी को नजर में रखते हुए हम लोग थोड़ा सा आगे टीम बनाने की कोशिश करेंगे। अब थोड़ा सा समझते हैं, यहां पर आठ विकेट गिरा, चार विकेट, पांच विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, आठ विकेट, दस विकेट, आठ विकेट, यानी आप दोस्तों देखिए कम से कम आठ विकेट जो है तीन, आठ से दस विकेट जो है वो तीन चार बार गिरा हुआ है, ठीक है। आठ से दस विकेट जो है वो तीन चार बार गिरा हुआ है और जब भी गिरा हुआ है मतलब कि रन चेज नहीं हुआ है। आप देखिए जब भी गिरा है मतलब रन चेज नहीं हुआ है। तो अगर आपको लगता है, अगर आपको ये लगता है या लग रहा है, देखिए मैं आ, लोग बोलते हैं कि भाई कंफर्म बताओ, यहाँ पे कोई प्रिडिक्शन चैनल नहीं है। और भाई जो जहाँ पे आपको प्रिडिक्शन देते हो कि ये खिलाड़ी खेलेगा इतने रन बनेंगे, आप वहां पर जा सकते हो। यहाँ पर सिर्फ हम एक इमेजिनेशन के थ्रू हम एक गेस कर सकते हैं कि ये हो सकता है और उसी के बिहाफ पे ड्रीम टीम dream11 चलती है, ठीक है। तो जो सिचुएशन दिखाई दे रहा है उसके अकॉर्डिंग यही है कि अगर आपको लगे कि रन चेज होगा तो आपको ज्यादा बैट्समैन सेकेंड इनिंग से रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। याद रखिएगा, अगर आपको लगता है कि रन चेज होगा तो ज्यादा बैट्समैन नहीं रखना है, और अगर आपको लगता है कि रन चेज नहीं हो पाएगा तो आपको कम से कम आठ से दस विकेट गिराने होंगे। क्लियर है? अगर चेज होगा तो दो से चार विकेट और चेज नहीं होगा तो आठ से दस विकेट गिराने होंगे, तभी आपकी टीम परफेक्ट बन पाएगी सेकेंड इनिंग में। फर्स्ट इनिंग की एवरेज अगर कंडीशन देखा जाए तो आपको यहां पर पांच से सात विकेट एवरेज होगा फर्स्ट इनिंग में रन गिरने का। स्कोरिंग पैटर्न अगर मैं बताऊं तो 160 टू 180 जा सकता है मैक्सिमम। और अगर पिच चेंज हो गया, और अगर पिच चेंज हुआ तो हो सकता है ये 140-45 पे ही रुक जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग बैटिंग पैराडाइज के अकॉर्डिंग ही टीम बनाने वाले हैं और वैसा हो भी सकता है क्योंकि दोनों साइड से हार्ड हिटर बैट्समैन है। आइए बात करते हैं फर्स्ट इनिंग की बैटिंग ऑर्डर। अगर लास्ट के तीन मैचेस को ध्यान से देखा जाए जो इस ग्राउंड पर हुआ है, हाई स्कोरिंग वेन्यू होते हुए भी लास्ट के जो तीन मैचेज हुए हैं उसके अकॉर्डिंग ओपनिंग जोड़ी फ्लॉप हो रही है, ठीक है। कोई एक कोई एक ओपनिंग जोड़ी फ्लॉप हो रही है। लास्ट वाले मैच में दोनों ओपनर चले, लेकिन अगर हम थोड़ा सा उसके बैक भी आकर देखते हैं तो भी हम देखते हैं कि यहाँ पर लगभग ओपनिंग जोड़ी जो है फ्लॉप होते हुए दिखाई दे रही है। देख रहे हैं, ठीक है। तीन नंबर का खिलाड़ी एवरेज परफॉर्मेंस यहां पर करके जा रहा है। तीन नंबर का खिलाड़ी जो है एवरेज परफॉर्मेंस है। चार और पांच नंबर के खिलाड़ी का रिकॉर्ड यहां पर अच्छा दिखाई दे रहा है, ठीक है। चार और पांच नंबर का जो खिलाड़ी है, देखिए अस्सी, इकतीस, सैंतीस, बयालीस, पैंतालीस और पचास, मतलब देख रहे हैं कंटिन्यू परफॉर्मेंस है, यानी कि टॉप फाइव में से किसी तीन का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार हो रहा है। अब हम यहां पर यह देखते हैं कि हमें एज ए बैट्समैन कितने प्लेयर अपने टीम में रखने चाहिए। तो देखते हैं सबसे पहला जो मैच हुआ यहां पर एक, दो, तीन और चार, एक, दो, तीन, ठीक है, एक, दो और तीन, यानी कि तीन प्लेयर तो कंफर्म है, चौथा थोड़ा बहुत हो सकता है, मतलब बॉलिंग और उससे थोड़ी सी कंपटीशन होगी। जैसे छब्बीस रन बनाया तो हो सकता है ये ड्रीम टीम में आया, कोई अगर एक विकेट ही लिया होगा, कैच आउट किया होगा तो फिर वो ड्रीम टीम में नहीं आएगा, छब्बीस रन वाला आ सकता है। तो ये सिचुएशन थोड़ा सा हो सकता है, बट ये कंफर्म है कि कम से कम तीन प्लेयर हमें हर हाल में डीटी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर हम पिछले मैचेस का भी देखें तो भी हमारे पास तीन खिलाड़ी निकल के आ रहे हैं, ठीक है। अगर इससे पहले जो भी मैचेज हुए हैं उनको भी ध्यान से देखा जाए तो लगभग तीन खिलाड़ी ही आपको बाहर निकलते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। यहां पर एक ही देख रहे हैं, तीन तीन का रेशियो लगभग ज्यादा है, तो आपको तीन बैट्समैन एनी how रखना पड़ेगा। वो भी रोटेशन कैसे करना है याद रखिएगा। ये देखिए, ये एक बैरियर दिखाई देता है। देखिए दोस्तों, नोटिस करना चाहिए, चीजों को समझना चाहिए। यहां पर कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, ये एक कोई नहीं, फिर ये कोई नहीं, यहां भी कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं। आप देख रहे हैं, मतलब पांच विकेट के बाद से कुछ नहीं हो रहा है इस ग्राउंड पे। ये एक रेशियो है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, दोनों ओपनर में से एक को रखिए, फिर तीन चार नंबर के खिलाड़ी को अपने टीम में रख लीजिए, पांचवें को रोटेट करना है तो एक नंबर वाले के साथ रोटेट कर लीजिए। Simple first inning batting order इस तरीके से जा सकता है। इसीलिए बोला कि इस ग्राउंड पे ये वाला मैच अच्छा जा सकता है। जैसे अगर कोई भी टीम बैट फर्स्ट करती है, मान लेते हैं हैदराबाद की टीम बैट फर्स्ट करती है, क्या करना है, अभिषेक शर्मा को उठा लिए, ट्रेविस हेड को उठा लिए, ठीक है। अनमोल प्रीत सिंह अगर ये वन डाउन, हालांकि पिछले मैच में इंपैक्ट प्लेयर में आया था, मुझे लगता है कि अगर आता है तो भी, नहीं आता है तो भी, तो अगर आता है तो आप इनको उठा लीजिए। फिर एडन मार्कराम को आपको ड्रॉप करना पड़ेगा, क्योंकि एडन मार्कराम का वैसे भी फर्स्ट इनिंग में रिकॉर्ड अच्छा नहीं होता है, सेकंड इनिंग में ही अच्छा खेल कर जाते हैं। इसके बाद आपको हेनरी क्लासेन को उठा लेना है, बाकियों को छोड़ देना है। अब क्या कीजिए, मान के चलिए अगर आपको इन दोनों में से किसी एक को फ्लॉप कराना है, ठीक है, और तो आपको यहां से फिर नीतीश रेड्डी को छठे नंबर तक आपको जाना पड़ेगा, आपकी टीम के प्लेयर्स को छठे नंबर तक एनी how लेकर जाना पड़ेगा, अगर आप ये सोचते हो कि इनमें से कोई खिलाड़ी फ्लॉप होंगे। लेकिन कंडीशन यही कहता है, जो हमारे पास रिकॉर्ड है उसके अकॉर्डिंग एक दो दोनों में से कोई एक अच्छा खेल के जा सकता है या फिर दोनों अच्छा खेल के जा सकते हैं। और अगर दोनों अच्छा खेल के जानेंगे जाएंगे तो ये लोग अच्छा कुछ खास नहीं कर पाएंगे, फिर अच्छा करने वाले ये दो खिलाड़ी बचते हैं। ये हमेशा चलता है, ठीक है। जस्ट यहां पर भी राजस्थान रॉयल्स के साथ भी यही है। जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल दोनों को रख लीजिए, संजू सैमसन को रख लीजिए और रियान पराग को रख लीजिए, ये चारों को रख लीजिए। फिर दूसरा टीम बनाइए जिसके अंदर जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल, ठीक है, इसके बाद संजू सैमसन, फिर रियान पराग को हटा के आप शिमरन हेटमायर के साथ चले जाइए, चार और पांच दोनों को ड्रॉप कर दीजिए। ये एक कंडीशन आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं और इसी तरीके से टीम बनेगी यहां पर। बट अभी मैं आपको आगे और भी बताऊंगा कि ग्रैंड लीग की टीम और भी किस तरीके से बनेगी, और भी पैटर्न है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही पैटर्न चलेंगे, क्योंकि इस पैटर्न से तो सारे लोग चल रहे हैं। बट मैं आपको फ्लॉप प्लेयर बताऊंगा जब आपको ये पता चलेगा कि इन लोगों में से लोगों को, जो लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं, इन चारों को उन दोनों साइड से रख के, तो कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। क्योंकि फ्लॉप प्लेयर की लिस्ट बड़े प्लेयर में से कम से कम तीन ऐसे प्लेयर हैं जो हंड्रेड परसेंट फ्लॉप होंगे, हंड्रेड परसेंट फ्लॉप होंगे, याद रखिएगा। और वो बड़े प्लेयर यहीं से हैं, इसीलिए थोड़ा सा अलग तरीके से चीजें हमें सोचनी पड़ेगी और वो भी मैं आपको बताता हूं कंडीशन। अब आइए फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग ऑर्डर, थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए कि फर्स्ट इनिंग के बॉलिंग ऑर्डर में इस ग्राउंड पर अभी तक क्या-क्या हुआ। तो तीन मैचेस जो हुए तो इस ग्राउंड पे बॉलर को विकेट नहीं मिला, नहीं मिला, नहीं मिला, जिसको मिला एक एक विकेट मिला, ठीक है। यहां भी सारे बॉलर्स को एक एक विकेट मिला, एक को मिला ही नहीं। यहां भी एक को मिला और एक को एक विकेट नहीं मिला। तो दोस्तों थोड़ा सा हम समझते हैं कि जब पहला मैच हुआ तो यहां पर विकेट्स लगभग सबको नहीं मिला, ठीक है, एक विकेट मिला या फिर विकेट नहीं मिला। दूसरा मैच हुआ तो सबको एक एक विकेट मिला। तीसरा मैच हुआ तो ऐसा हुआ यहां पर कि किसी को दो विकेट भी मिले, किसी को तीन विकेट भी मिले और किसी को नहीं भी मिले। सो तो क्या पता ये जो पिच है इस तरीके से बिहेव कर रही हो कि स्टार्टिंग में रन लग रहे हों और फिर जैसे जैसे ये पीछे इस पिचेस पे आगे मैचेज होते जाएंगे तो विकेट गिरते चला जाएगा, ऐसा भी पैटर्न बन सकता है। तो थोड़ा सा हम लोग पहले देखते हैं। अब अगर हम लोग पहले देखते हैं तो यहाँ पर जो फर्स्ट मैच हुआ था पहले, तो यहाँ पर फर्स्ट मैच में दो दो विकेट गिरा। इसके बाद यहाँ पर फिर दो दो विकेट, और देखिए एक स्पिनर ने चार विकेट लेके गया यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद फिर हम देखते हैं फिर दो विकेट, फिर यहाँ पर देखते हैं विकेट नहीं मिला, यहाँ पर दो विकेट, फिर तीन विकेट, फिर यहाँ पर दो विकेट, दो विकेट, फिर यहाँ पर दो विकेट, फिर यहाँ पर दो विकेट। यानी कि कहीं ना कहीं से आपको इस ग्राउंड पे कोई ऐसा दो बॉलर जरूर होगा जो कम से कम दो दो विकेट लेकर जाएगा।
ये बात तो यहां पर तय है। अब देखते हैं कि वो कहां से निकल सकते हैं। तो देखिए लेफ्ट आर्म पेसर्स की बात करें तो लेफ्ट आर्म पेसर्स जो है यहां पर दो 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 एक दो, आप देख रहे हैं कम से कम दो विकेट लेफ्ट आर्म पेसर्स यहां पर लेकर जा रहा है। और एक राइट आर्म पेसर्स की बात करें तो देखिए राइट आर्म फास्टर जो भी है यहां पर इस ग्राउंड पे या तो एक विकेट लेके जा रहा है या फिर विकेट नहीं मिल रहे हैं। देख लीजिए सिर्फ एक बार यहां पर ऐसा हुआ है जब कोई राइट आर्म फास्ट बॉलर ने दो विकेट लिया और एक यहां पर बाकी के टाइम पे कंटिन्यू या तो एक विकेट है या फिर विकेट नहीं है। सेम कंडीशन। अब देखिए यहां पर लेफ्ट आर्म पेसर्स की बात कर लेते हैं। दूसरा जो लेफ्ट आर्म पेसर्स है यहां पर आप देख रहे हैं, ठीक है, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, यानी कि दूसरा लेफ्ट आर्म पेसर्स भी या तो एक विकेट या दो विकेट लेकर जा रहा है। अब बात करते हैं लेग स्पिनर की। अब अगर लेग स्पिनर की बात देखा जाए तो चार विकेट, एक, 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 बाकी के टाइम पर विकेट नहीं मिले हैं। तो आपको थोड़ा सा लेग स्पिनर और राइट आर्म ऑफ ब्रेक इन दोनों पर फोकस करना पड़ेगा। यानी कि हमें किसी भी कंडीशन में लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को रखना ही रखना है। दूसरा राइट आर्म फास्ट बॉलर या लेग स्पिनर, ठीक है, राइट आर्म फास्ट बॉलर या फिर लेग ब्रेक, इन लोगों को रोटेट करना पड़ेगा। ये यहां पर फर्स्ट इनिंग के बॉलिंग ऑर्डर का डिटेल है। अब आइए बात कर लेते हैं सेकेंड इनिंग का जो बैटिंग ऑर्डर है वो कहां से और किस तरीके से निकल रहा है। अगर लास्ट के तीन मैचेस को ध्यान से देखा जाए तो यहां पर देखिए 26, 34, 31, 37, 31, 1, यानी कि सेकेंड इनिंग से, याद रखिएगा, सेकेंड इनिंग से बैट्समैन को पावर प्ले वाले यानी ओपनिंग जोड़ी जो बैट्समैन है इनको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाना है। इनफैक्ट चौंतीस, छब्बीस, इकतीस, सैंतीस, इकतीस, एक, मतलब कुछ ज्यादा हिस्सेदारी नहीं दिखाई दे रही है। तीस, पचास और सात पर भी है, यहां पर चौसठ और बाकी के दो मैच में फ्लॉप है, ये खिलाड़ी फ्लॉप है। यहां पर आपके पांच नंबर का जो खिलाड़ी है, छह नंबर का खिलाड़ी एवरेज परफॉर्मेंस करके जा रहा है, यानी सेकेंड इनिंग जो है वो मिला जुला दिखाई दे रहा है। अब आपके सामने थोड़ा सा हम इसको आगे पूरा देखते हैं तो पूरा हमें ये दिखाई दे रहा है कि ओपनिंग जोड़ी में से कोई एक जल्दी आउट होकर जा सकता है, जो यहां का पूरा पहले का चीजें दिखाई दे रहा है। ठीक है, यहां पर एक मैच ऐसा हुआ है जब सौ और इकहत्तर बने थे, बट ऐसा नहीं है कि हर जगह बने हैं। कंडीशन समझ गए कि कोई एक ओपनर बुरी तरीके से फ्लॉप होकर जा सकता है और वो कैसे और क्यों वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तीन नंबर के खिलाड़ी की बात कर लेते हैं तो चौहत्तर, चौसठ, तीस और पचास बाकी के टाइम पर फ्लॉप है।
ठीक है, चार नंबर का खिलाड़ी आपको एवरेज परफॉर्मेंस करके दे सकता है, ठीक है। एवरेज का मतलब होता है एवरेज, ऐसा नहीं है कि वो आपको यहां पर कंटिन्यू कैप्टन बनते हुए जाएगा। एवरेज का मतलब है एवरेज, ठीक है। और एक खिलाड़ी और है जो छह नंबर पे बैटिंग करने आ रहा है, वो थोड़ा सा पॉइंट्स बना के दे रहा है। लेकिन एक और चीज है कि यहां पर दोस्तों जो विकेट गिरने के टावर है ना, वो थोड़े से लंबे लंबे दिखाई दे रहे हैं सेकेंड इनिंग में। ज्यादातर लंबे हैं, कुछ कम भी हैं, पर ज्यादातर लंबे हैं, यानी कि चेजिंग नहीं हो पा रहा है, तो विकेट्स यहां पर गिर सकते हैं। तो सेकेंड इनिंग में किस तरीके से रखना है, हमें रखना है एक टीम में दोनों ओपनर, एक टीम में एक ओपनर, ठीक है। तीन और चार में से किसी एक को ही रखिएगा कंटिन्यू, तीन और चार में से किसी एक को ही रखिएगा। या फिर अगर आप, अगर आप किसी एक ओपनर को, अगर आप किसी एक ओपनर को ले रहे हैं तो फिर तीन नंबर और चार नंबर दोनों खिलाड़ी को अपने टीम में रख लीजिए, फिर बाकी इनमें से किसी को मत रखिए। अगर रखना होगा तो सीधा छह नंबर के खिलाड़ी को, ठीक है। तो ये कंडीशन आप यहां से अप्लाई कर सकते हैं, ओके। अब अगर देखते हैं कि सेकेंड इनिंग में बैटिंग ऑर्डर में आपको भी पता है कि सेकेंड इनिंग में ट्रेविस हेड पिछले दो मैच में फ्लॉप होके गए हैं, तो क्या पता अगर सेकेंड इनिंग में सनराइजर्स हैदराबाद आती है तो ये हो सकता है कि ट्रेविस हेड भी फ्लॉप हो सकते हैं, अभिषेक शर्मा भी फ्लॉप हो सकते हैं। तो आपको एक टीम ऐसा बनाना है, या तो इन दोनों को ही टीम से हटाएंगे या फिर दोनों में से किसी एक को रखेंगे, ठीक है। मान के चलते हैं कि ट्रेविस हेड दो मैच से फ्लॉप होते हैं, हार्ड हिटर बैट्समैन है, क्या पता ये अच्छा खेल जाए, तीस पैंतीस रन बना दे किसी भी तरीके से, और अभिषेक शर्मा ना बना पाए, ये भी हो सकता है। या ये भी हो सकता है कि ये दोनों तीस तीस रन के आसपास बना जाए, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनेंगे, ये सोच लीजिएगा। सेकेंड इनिंग में बैटिंग करते टाइम कैप्टन वाइस कैप्टन ज्यादातर चीज केस में नहीं बन रहे हैं, ठीक है। इसके बाद आपको अनमोल प्रीत सिंह तीन नंबर के खिलाड़ी का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं दिखाई दे रहा है। अब आपके पास दो खिलाड़ी बचते हैं, एडन मार्करम और हेनरी क्लासेन, और इसके बाद नीतीश रेड्डी जो छह नंबर पे आते हैं। जो कंडीशन आपको मैंने अभी दिखाया, रोटेशन आपको ऐसे ही करना है, सेम आपको राजस्थान रॉयल्स की तरफ से। अब यहां से जॉस बटलर, ठीक है, या यशस्वी जायसवाल, दोनों में से कोई एक फ्लॉप हो, हो सकता है, ठीक है। हो सकता है दोनों तीस तीस रन बने, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन के चांसेज खा, खास तौर से देखा जाए तो जॉस बटलर सेकंड इनिंग में बहुत बढ़िया खेलते हैं, तो एक ये चांसेज हो सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि यशस्वी जायसवाल सेकंड इनिंग में आपको अस्सी रन मारकर दिखा दे, ये बहुत कम होता है, ना के बराबर, दस में से नहीं बीस मैच में एक बार हो सकता है, बट उन्नीस बार नहीं होगा। संजू सैमसन चूंकि तीन नंबर पर अच्छे खेल रहे हैं, कंटिन्यू खेल रहे हैं, तो आप इन पे रिस्क लेना होगा तो ले सकते हैं, बट चूंकि विकेट कीपिंग भी करेंगे तो थोड़ा सा डीटी बनने के चांसेज इनके ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद बचते हैं रियान पराग। रियान पराग और शिमरन हेटमायर, ध्रुव जुरेल भी हैं लेकिन पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस अपना दे दिए, तो शिमरन हेटमायर का कुछ खास अभी परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, तो ये खिलाड़ी हो सकते हैं छह और सात में से रोवमैन पॉवेल और आपके शिमरन हेटमायर। वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि किस तरीके से इनको रोटेशन करना होगा। सेकेंड इनिंग की बॉलिंग ऑर्डर देख लेते हैं। यहां पे सबसे पहले हम ये देखते हैं कि कितने विकेट्स गिर रहे हैं हर मैच से। देखिए यहां पर दो बॉलर निकल के बाहर आए, यहां पर एक एक दो आ सकते हैं, यहां पर तीन बॉलर निकल के बाहर आए। ड्रीम टीम की बात कर रहा हूं मैं, जो खिलाड़ी ड्रीम टीम में आ सकते हैं, ठीक है, और हाई चांसेस जिनके होते हैं ड्रीम टीम में आने के। देखिए किसी भी कंडीशन में कम से कम दो बॉलर, कम से कम दो बॉलर किसी भी कंडीशन में ड्रीम टीम में आएंगे सेकेंड इनिंग के बॉलर से, तीसरा भी आ सकता है। अब उसकी सिचुएशन को समझिए। अगर लेफ्ट आर्म पेसर्स की बात करते हैं, लेफ्ट आर्म पेसर्स की बात करते हैं तो कोई भी एक लेफ्ट आर्म पेसर्स यहाँ पे अच्छा खासा विकेट लेके जा रहा है, आप लोग चार्ट से अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन सेकेंड इनिंग में एक राइट आर्म फास्ट बॉलर भी हमें हर हाल में चाहिए, क्योंकि राइट आर्म फास्ट बॉलर जो है, कोई एक राइट आर्म फास्ट बॉलर सिर्फ सिर्फ यहां पर देखिए बाकी के टाइम पे दो दो विकेट, सिर्फ एक बार एक विकेट लिया लेकिन कंटिन्यू दो दो विकेट भी लेकर गया हुआ है। और जब ये लेकर नहीं गया है तो दूसरे वाले ज्यादातर नहीं मिले हैं। आप देख रहे हैं, देखिए ऐसा नहीं है कि दोनों के दोनों राइट आर्म फास्ट मीडियम या तीनों के तीनों विकेट लेके जा रहे हैं, मतलब कि कोई एक राइट आर्म फास्ट बॉलर, कोई एक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर और कोई एक लेग ब्रेक। देखिए लेग स्पिनर आप देख रहे हैं, सिर्फ एक बार हुआ है जब विकेट नहीं मिला, बाकी के टाइम पे कंटिन्यू विकेट है, चार विकेट, एक दो एक एक दो। तो हमें ये कंडीशन थोड़ा सा रखना पड़ेगा। और फिर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और राइट आर्म ऑफ ब्रेक, इन दोनों में से किसी एक को रखिएगा, रोटेट कीजिएगा, और वो भी उस कंडीशन में जब आप दो राइट आर्म फास्ट बॉलर को ड्रॉप कीजिएगा। तो यहां से जो हमारे पास निकल के बाहर आ रहे हैं, एक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर, दूसरा राइट आर्म फास्ट बॉलर, जो हमारे लिए जरूरी हो सकते हैं। तीसरा अगर कोई प्लेयर होगा तो वो होगा लेग स्पिनर, ठीक है, जो यहां से इंपॉर्टेंट होंगे सेकेंड इनिंग के बॉलिंग से। अब आइए बात कर लेते हैं जरा सा सनराइजर्स हैदराबाद के जो बैट्समैन है 2024 में कैसा खेले। हम लोग यहाँ पे इनिंग वाइज समझते हैं। देखिए ट्रेविस हेड की बात करते हैं, फर्स्ट इनिंग बासठ, फर्स्ट इनिंग उन्नीस, फर्स्ट इनिंग इक्कीस, फर्स्ट इनिंग एक सौ दो, फर्स्ट इनिंग एट्टी नाइन, और देखिए लास्ट के दो बार सेकेंड इनिंग में कितने बुरी तरीके से फ्लॉप हुए हैं दो बार। फर्स्ट इनिंग में भी ये फ्लॉप होते हैं, मतलब कि इस खिलाड़ी का कोई भरोसा नहीं है, चलेगा तो फाड़ कर जाएगा, नहीं तो आपकी समझ रहे हैं, क्योंकि कैप्टन ज्यादातर लोग इनको कैप्टन बनाएंगे, इसीलिए थोड़ा सा ये सिचुएशन यहां पर दिखाई दे रहा है। ट्रेविस हेड का सिलेक्शन परसेंट देख लो, कैप्टेंसी का सिलेक्शन परसेंट देख लो, लेकिन दोस्तों आप ये तो देखो इस खिलाड़ी को इतने मैचेज में कितनी बार कैप्टन बनाए, आप समझ रहे हो, लोग कैप्टन बना के जा रहे हैं, पर भाई ये तो देखो एक बार 102, एक बार 89, इसके बाद 62, बाकी के ये देखो एक दो तीन चार मैच में फ्लॉप हुआ है, बुरी तरीके से फ्लॉप हुआ है। अभिषेक शर्मा को देख लो, बत्तीस, तिरसठ, उनतीस, सैंतीस, सोलह, चौंतीस, छियालीस, इकतीस, पंद्रह, यानी कि कहीं ना कहीं ट्रेविस हेड से अच्छा परफॉर्मेंस तो हमारे को अभिषेक शर्मा देके जा रहा है। भले ही ये कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बन रहा, लेकिन ड्रीम टीम में कंटिन्यू आ रहा है।
ठीक है, आपके सामने दिखाई दे रहा है। अब थोड़ा सा देखते हैं कि ये फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेल रहा है या सेकंड इनिंग में अच्छा खेल रहा है। अब देखिए फर्स्ट इनिंग में बत्तीस आया, सॉरी सेकंड इनिंग में बत्तीस रन, फर्स्ट इनिंग में तिरसठ, फिर फर्स्ट इनिंग में उनतीस, सेकंड इनिंग में सैंतीस, ठीक है। इसके बाद फर्स्ट इनिंग में सोलह फ्लॉप हुआ, फर्स्ट इनिंग में चौंतीस, फर्स्ट इनिंग में छियालीस, फर्स्ट इनिंग में इकतीस, सेकंड इनिंग में पंद्रह। तो मुझे लगता है कि ये दोनों ही इनिंग में लगभग इसका बराबर है, लगभग बराबर है। बट ट्रेविस हेड का दोनों ही इनिंग में, सेकंड इनिंग में तो फ्लॉप है पूरी तरीके से, फर्स्ट इनिंग में भी फ्लॉप है कई बार, लेकिन सेकंड इनिंग में तो कंफर्म है, फर्स्ट इनिंग में थोड़ा थोड़ा है। अब एडन मार्करम की बात कर लेते हैं। सेकंड इनिंग में 18, फर्स्ट इनिंग में 42, फर्स्ट इनिंग में 17, सेकंड में 50, फर्स्ट इनिंग में 0, फर्स्ट इनिंग में 32, फर्स्ट इनिंग में 1, सेकंड इनिंग में 7, सेकंड इनिंग में 32। ज्यादातर फर्स्ट इनिंग में ये फ्लॉप होते हैं एडन मार्करम, सेकंड इनिंग में ठीक ठाक खेलते हैं। हेनरी क्लासेन का रिकॉर्ड देखा जाए, सेकंड इनिंग तिरसठ, फर्स्ट इनिंग 80, फर्स्ट इनिंग 24, सेकंड इनिंग 10, फर्स्ट इनिंग 9, फर्स्ट इनिंग सड़सठ, फर्स्ट इनिंग 15, सेकंड इनिंग 7, सेकंड इनिंग 20। हेनरी क्लासेन के ऊपर भी सबकी नजर है, लेकिन क्या आपको दिख रहा है? आप देख रहे हो दोस्तों कि हेनरी क्लासेन का भी एक, दो और तीन, only three matches, only three matches ही ऐसे हैं जिसमें हेनरी क्लासेन ने अच्छी पारी खेल के गया है, बाकी के टाइम पे फ्लॉप है। तो लोग भाई, सब लोग दौड़े जा रहे हैं भाई 80-80 रन बनाता है भाई, ये तो देखो कि कितनी बार बनाया, ज्यादातर टाइम तो फ्लॉप है, एक दो तीन चार पांच छह, छह बार तो फ्लॉप है बैटिंग से। अब यहां से हमारे पास दो खिलाड़ी बचते हैं, अब्दुल समद और शहबाज अहमद। इसमें से सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट होगा वो शहबाज अहमद होगा, दूसरे नंबर पे अब्दुल समद होंगे, क्योंकि शहबाज अहमद की बैटिंग ऑर्डर भी अब्दुल समद से पहले आती है, ठीक है। तो यहां से ये खिलाड़ी हैं। एक बचता है नीतीश रेड्डी, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही कर रहा है खिलाड़ी। पहले चौसठ, सैंतीस, बाकी के दो मैच में कुछ खास पारी नहीं आई है सेकेंड इनिंग में। अब देखिएगा जो इसका सिचुएशन है, अब देखिए सिचुएशन क्या कहता है। नीतीश रेड्डी ने सेकेंड इनिंग में देखिए चौदह रन पर आउट हो गया, फर्स्ट इनिंग में चौसठ बनाया, फिर फर्स्ट इनिंग में सैंतीस बनाया, और सेकेंड इनिंग में ये भाई बैटिंग से तो पॉइंट ही नहीं दे रहा है। अब देख रहे हैं, मतलब कि जब भी चला फर्स्ट इनिंग में चला, सेकेंड इनिंग में फ्लॉप हुआ। क्लियर है? तो कब कैसे रखना है आपको I hope समझ में आ गया होगा। आइए आगे बढ़ते हैं, सनराइजर्स हैदराबाद के बॉलर्स की बात कर लेते हैं। इस सीजन भुवनेश्वर कुमार पर मैंने बहुत ज्यादा भरोसा कर लिया, बहुत ज्यादा भरोसा किया, और इसने मुझे बहुत टाइम पैसे हरवाए। मतलब आप देख रहे हैं एक मैच ऐसा हुआ है जब दो विकेट गिरा, बाकी के zero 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 zero, एक एक विकेट, पता नहीं यार। टी नटराजन कंसिस्टेंट प्लेयर है, कंटिन्यू आपको एक से दो विकेट लेके जा रहा है। पैट कमिंस की बात करते हैं, इनको भी विकेट मिल रहे हैं, हालांकि लास्ट के तीन मैच में थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है, बट ओवरऑल आपको ये पॉइंट्स देके जा सकते हैं। मयंक मार्कंडे सिर्फ दो बार हुआ जब विकेट नहीं मिला, वरना दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट का रेशियो ज्यादा है, एक विकेट दो दो बार लेकर गए हैं। और यहां से आपको जयदेव उनादकट की बात कर लेते हैं, दो विकेट, ठीक है, ये एक एक विकेट है और तीन तीन विकेट। अब यहां से दोस्तों थोड़ा सा आप लोग इस बात को समझ जाइएगा, क्योंकि मैं एक एक चीजों पे समझाऊंगा तो टाइम लगेगा। यहां से आपको बस ये समझना है, चार्ट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आप लोगों को ये समझना है कि फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग में विकेट लेने की रेशियो कितना है। अगर आपको लगता है कि फर्स्ट इनिंग में, अगर आप देख रहे हैं यहां पर कि कोई खिलाड़ी फर्स्ट इनिंग में तीन बार जीरो जीरो विकेट लिया या एक एक विकेट लिया और सेकंड इनिंग में दो दो विकेट ले रहा है, मतलब कंफर्म है कि वो सेकंड इनिंग में ही ज्यादा विकेट लेके जाएगा। ये सिनारियो बनता है और यही पैटर्न होता है और इसी पैटर्न को हमें फॉलो करना है, ठीक है। आगे बढ़ते राजस्थान रॉयल्स के बैट्समैन 2024 में कैसे खेले, तो थोड़ा सा Jos Buttler flop flop flop, एक मैच में 100, फिर फ्लॉप, फिर 100, फिर ये लास्ट के तीन मैच में अच्छा खेल के जा रहा है। तो अपना जो भी फ्लॉप की पारी थी वो अपने अच्छे में बदल चुके हैं, तो कहीं ना कहीं अच्छे पॉइंट देके जा सकते हैं। स्टार्टिंग थोड़ा सा धीमा भी कर रहे हैं इस टाइम पे, तो आपको पॉइंट देके जाएंगे। यशस्वी जायसवाल की अगर पारी देखा जाए, ठीक है, तो एक और दो, सिर्फ दो बार ही अच्छा खेला है, बाकी के टाइम पे ये भी फ्लॉप होकर गया है। संजू सैमसन इस साल अपनी अच्छी पारी खेल के जा रहे हैं और विकेट कीपर सेक्शन से, विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देंगे और तीन नंबर पे खेलने भी आ रहे हैं, इसलिए ये खिलाड़ी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर ध्यान से देखा जाए तो बेरासी, उनहत्तर, अड़सठ, इकहत्तर कंटिन्यू अच्छी पारी है, अड़तीस, देख रहे हैं, मतलब ऋतुराज गायकवाड़ इंडियन कैप्टन जो है इस टाइम पे अच्छे खासे परफॉर्मेंस करके जा रहे हैं, सिवाय एक हार्दिक पांड्या के। रियान पराग की बात कर लेते हैं, फर्स्ट स्टार्टिंग में जो तीन मैचेस थे अच्छा खेला, फिर एक बार फिर यहां पर अच्छा, बाकी दो मैच कुछ खास नहीं है। और इनके आप फर्स्ट इनिंग सेकेंड इनिंग दोस्तों जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि मैं अगर उस पर समझाने लगूंगा तो और ज्यादा लंबा होगा, लेकिन आपको देखना है कि कौन फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेल रहा है, कौन सेकेंड इनिंग में अच्छा खेल रहा है। देखिए समझिएगा बात को, जोस, जोस बटलर जो है फर्स्ट इनिंग में देखिए ग्यारह पर आउट हुए, फिर फर्स्ट इनिंग में ग्यारह पे आउट हुए, फिर फर्स्ट इनिंग में आठ पर आउट हुए, लेकिन जब सेकेंड इनिंग की पारी आई तो बंदे ने धुआं उड़ा दिया, तो सेकेंड इनिंग में जबरदस्त खेलते हैं, ठीक है। तो उन सारे लोगों के ना पारियों को ना ध्यान से देखना होगा आपको कि कब कौन अच्छा खेलता है। राजस्थान रॉयल्स के बॉलर्स की बात कर लेते हैं। ट्रेंट बोल्ट, ठीक है, सेकेंड इनिंग में दो विकेट, फर्स्ट इनिंग में तीन विकेट, फर्स्ट इनिंग में विकेट नहीं मिला, सेकेंड इनिंग में भी नहीं मिला, सेकेंड इनिंग में भी नहीं मिला, फर्स्ट इनिंग में एक, फर्स्ट इनिंग में एक, फर्स्ट इनिंग में दो, फर्स्ट इनिंग में एक, ठीक है, एक एक दो दो का रेशियो है, तो आपको एवरेज परफॉर्मेंस करके देंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन शायद जल्दी बनाना थोड़ा सा मुश्किल होगा इनको। रविचंद्रन अश्विन एक बार यहां पर विकेट मिला और एक बार यहां पर मिला, बाकी के मैचेज में कोई विकेट अभी तक नहीं मिला हुआ। और वैसे भी इस ग्राउंड पे ऑफ ब्रेक को बॉलर को विकेट नहीं मिल रहा है। आवेश खान को देखा जाए तो कंटिन्यू एक एक विकेट का रेशियो है, दो मैच में दो दो विकेट भी है, बट एक विकेट का कंटिन्यू है। वाई चहल एक, दो, तीन, दो दो, एक एक एक, सिर्फ एक मैच ऐसा गया वाई चहल का जब विकेट नहीं मिला। और वाई चहल के आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी दिखाने वाला हूं, ध्यान से देखिएगा। संदीप शर्मा लास्ट के दो मैच में बहुत अच्छा करके गए हैं, इस मैच में भी विकेट मिल सकता है, ठीक है। इसके बाद कुलदीप सेन अगर खेलेंगे तो रखिएगा, जब भी खेला तब विकेट लेकर गया है। गेमसिस इलेवन जो लोग अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं, जाइए डाउनलोड कीजिए। फ्री एंट्री है दोस्तों, बिल्कुल फ्री एंट्री है, कोई पैसा नहीं लग रहा है। पचास हजार रुपए का फ्री गिव अवे है। अगर आप एक रैंक पर आते हैं ना यहाँ पर, ठीक है, तो आपको पच्चीस हजार रुपए का फर्स्ट प्राइज है, सेकंड प्राइज आठ हजार का है, थर्ड प्राइज सिक्स का है, इसके बाद फोर का है। ऐसे करते हुए आपको प्राइज मिलेंगे। और ये दोस्तों, ये अमाउंट जीतने के लिए आपको कोई पैसे नहीं लगाने हैं, सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए और grand eleven G R A N D double one grand eleven आपको वहां पे अपना रेफरल कोड डालना है और यहां से आपको एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा। और अगर आप उस बोनस का इस्तेमाल करके आगे खेलना चाहते हैं तो यहां पे आपको और भी अमाउंट मिलेंगे। बीस लाख रुपए का प्राइज पूल है ग्रैंड मेगा लीग, जहां पर एक रैंक वाले को लगभग तीन लाख रुपए तक का प्राइज पूल दिया जा रहा है। और सिर्फ पच्चीस हजार, पच्चीस हजार से लेकर पैंतीस हजार तक ही लोग हैं जो यहां पर खेल रहे हैं। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छी चीजें हैं, प्रॉफिटेबल ऐप है। जाइए एक बार खेल कर देखिए, फ्री एंट्री वाला खेल कर देखिए, जब आपको अच्छा लगेगा तो आगे खेलिएगा। कौन कह रहा है पैसे लगाकर खेलो। चलिए आज के फ्लॉप प्लेयर की लिस्ट एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको आज हम लोग थोड़ा सा हमें दिमाग में रखना पड़ेगा। सबसे पहला हेनरी क्लासेन, ठीक है, जो 83% के सिलेक्शन लेके बैठे हुए हैं। Jos Buttler 84, Sanju Samson 91, Travis Head 90, Pat Cummins 59, Y Chahal 57 और अभिषेक शर्मा 87। ठीक है, ये टोटल आपके सामने सात खिलाड़ी हैं दोस्तों, याद रखिएगा ये टोटल सात खिलाड़ी हैं। इनमें से कोई तीन, मिनिमम तीन, मैक्सिमम चार प्लेयर फ्लॉप हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपको तीन चार पे भी नहीं जाना तो किसी भी तरीके से दो खिलाड़ी को ड्रॉप करना है आपको। कंडीशन समझिएगा, मैंने आपको ये बताया कि जोस बटलर जब भी फर्स्ट इनिंग में खेले इस साल, जब भी फर्स्ट इनिंग में खेले तो फ्लॉप होकर गए हैं। क्या? फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप होकर गए हैं। इसके बाद ट्रेविस हेड भी सेकेंड इनिंग में फ्लॉप होके गए हैं। क्लियर है, फ्लॉप होकर गए। तो ये दो प्लेयर का कंडीशन आपको समझ में आ गया होगा कि ये कब फ्लॉप चल रहे हैं, ठीक है। इसके बाद Sanju Samson, Heinrich Klaasen, Pat Cummins, Y Chahal, Abhishek Sharma. अब ये जो खिलाड़ी बचते हैं इन्हीं को आपको रोटेट करना पड़ेगा। इनका तो कंडीशन आपको समझ में आ गया, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि ट्रेविस हेड फर्स्ट इनिंग में भी फ्लॉप हो जाते हैं, फर्स्ट इनिंग में भी फ्लॉप हो जाते हैं। तो आपको इस बात को दिमाग में जरूर रखनी है कि यही वो बड़े खिलाड़ी हैं जिनके ऊपर सबसे ज्यादा लोगों का भरोसा है और इन्हीं में से कोई तीन खिलाड़ी, दो खिलाड़ी फ्लॉप होंगे जो सबकी उम्मीदों पर पानी फेरेंगे। हमें अपने कंडीशन वाइज कौन फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेलता है, कौन सेकंड इनिंग में अच्छा खेलता है, आपको वो पूरी रोटेशन बनाकर रखनी है, ठीक है, तभी ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक आएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं दिखाता हूं आपको कि राजस्थान रॉयल्स की तरफ से हेड टू हेड में किसका परफॉर्मेंस अच्छा है। जॉस बटलर फर्स्ट इनिंग में फिलहाल इस ग्राउंड पर जब भी खेले, ठीक है, जब भी खेले मतलब हेड टू हेड में, तो फर्स्ट इनिंग में जॉस बटलर का रिकॉर्ड यहां पर अच्छा चल रहा है फर्स्ट इनिंग में। लेकिन ये पहले का है, इस साल फर्स्ट इनिंग में ये फ्लॉप होकर गए हैं। बट मैं आपको ये कह रहा हूं कि अगर मैंने बोल दिया कि फर्स्ट इनिंग में जॉस बटलर को फ्लॉप कर दो, इसका मतलब ये नहीं है कि आप 20 टीम बनाओ और बीसों टीम में जॉस बटलर को फ्लॉप कर दो, नहीं, ये गलती नहीं करना है, ठीक है। क्योंकि आपने एक चीज देखा कि जॉस बटलर का हेड टू हेड का रिकॉर्ड जो है वो फर्स्ट इनिंग में अच्छा है और इस साल अभी तक जॉस बटलर यानी कि राजस्थान रॉयल्स और हैदराबाद एक साथ नहीं आमने सामने आई है। एक बार आ जाए तो पता चले कि फर्स्ट इनिंग और सेकेंड इनिंग का जो ये रिकॉर्ड है क्या वो पहले वाला ही चल रहा है या इस साल वाला पैटर्न कंटिन्यू हो रहा है। इसलिए रोटेशन में कीजिएगा। जायसवाल की बात करें 20, चौवन और 35, यानी कि ये दोनों खिलाड़ी पावर प्ले में हैदराबाद के अगेंस्ट अच्छा करके जा रहे हैं, ठीक है, हैदराबाद के अगेंस्ट अच्छा करके जा रहे हैं। संजू सैमसन की बात कर लेते हैं, 55, 55, 66, आप देख रहे हैं हेड टू हेड में कितना बढ़िया परफॉर्मेंस है, यानी कि ये तीन खिलाड़ी धुएं उड़ाकर जा सकते हैं, जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल और संजू सैमसन। बाकियों का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। तो यहां पर एक चीज जो मुझे दिखाई दे रहा है वो ये है कि इन्हीं तीनों को सब लोग रख के जाएंगे, अब भी रख के जाओ, बट देखते हैं क्या होता है। फिलहाल तो यही चीज है, बाकी तो ऊपर वाले के हाथ में है। अब राजस्थान रॉयल्स की तरफ से ट्रेंट बोल्ट ने दो बार खेले, दोनों बार दो दो विकेट लेके गए हैं। अब देखिए वाई चहल की बात कर लेते हैं, मैंने क्या बोला, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दिखाऊंगा। सेकेंड इनिंग में तीन विकेट, सेकेंड इनिंग में चार विकेट, सेकेंड इनिंग में चार विकेट। इसमें ये वाला जो है ये इस ग्राउंड पर का रिकॉर्ड है जो आज होने वाला है, मतलब कि वाई चहल हैदराबाद के अगेंस्ट भाई साहब चार चार विकेट लेके गए, कैप्टन बना लेना दो तीन चार टीम में। वाई चहल को सी बना के जा सकते हो आप, रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग बोल रहा हूं, फ्लॉप हो जाए वो अलग बात है, बट रिकॉर्ड इसका जबरदस्त का है और बहुत कम लोग इनको कैप्टन बनाकर जाएंगे, बहुत कम लोग वाई चहल को कैप्टन बनाकर जाएंगे, तो आप इन पर नजर रखिएगा। बात कर लेते हैं सनराइजर्स हैदराबाद के batsman head to head. Abhishek Sharma का देख लो, जीरो और नौ, एक बार पचपन, रविंद्र त्रिपाठी खेले नहीं। एडन मार्करम एक बार सत्तावन, एक बार फ्लॉप हो गए हैं। अब्दुल समद का बत्तीस, डब्ल्यू सुंदर 40, अनमोल प्रीत सिंह एक बार 33। तो यहां से कुछ खास रिकॉर्ड नहीं दिखाई दे रहा है प्लेयर्स का। हेनरी क्लासेन भी एक बार खेले हैं, 26 रन बनाकर गए हैं। तो सनराइजर्स हैदराबाद के बैट्समैन का कुछ खास रिकॉर्ड अभी तक तो दिखाई मुझे नहीं दिया है। सनराइजर्स हैदराबाद के बॉलर भुवनेश्वर कुमार एक एक विकेट का रेशियो इनका तो हमेशा रहता है। इसके बाद टी नटराजन दो विकेट दो विकेट, लास्ट मैच में एक विकेट नहीं मिला है पर दो विकेट का रेशियो है तो अच्छा है रिकॉर्ड टी नटराजन का रख सकते हैं। डब्ल्यू सुंदर का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, दो बार खेले दोनों बार जीरो विकेट मिला। फारूकी खेलेंगे तो देख लीजिएगा चार ओवर में एक बार दो विकेट लेकर गए हुए हैं। उमरान मलिक का भी है दो विकेट और एक विकेट, बाकी कुछ खास रिकॉर्ड इन लोगों का नहीं है। अब दोस्तों ये बाकी की चीजें हैं जिनको आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लेना, ठीक है। मैं जल्दी जल्दी बता दे रहा हूं। देखिए स्टार्टिंग ओवर जो है वो आपको भुवनेश्वर कुमार, नीतीश रेड्डी, शाहबाज अहमद और टी नटराजन, इन चारों में से किसी तीन से देखने को मिलेगा या फिर ये चारों करा के जाएंगे। डेथ ओवर्स में सत्रह से बीस ओवर जो है टी नटराजन करते हैं, जयदेव उनादकट उन्नीसवां ओवर, पैट कमिंस, आपको डेथ में ये तीन खिलाड़ी देखने को मिलेंगे, पैट कमिंस, टी नटराजन और जयदेव उनादकट, ठीक है। और इसमें से पावर प्ले के अंदर जो है खिलाड़ी वो बिल्कुल सिर्फ टी नटराजन ही है जो छह नंबर पे आते हैं, नहीं तो और पावर प्ले वाले जो है बिल्कुल डेथ में यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। सेम राजस्थान की बात करते हैं, ट्रेंट बोल्ट पहला और तीसरा ओवर, ठीक है, इसके बाद सीधा उन्नीसवां ओवर करके जा रहे हैं। आवेश खान चौथा, रवि रविचंद्रन अश्विन जो है पांचवा ओवर और संदीप शर्मा दूसरा और चौथा छठा। लेकिन संदीप शर्मा हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पावर प्ले में भी बॉलिंग करके जा रहे हैं और डेथ में भी। ट्रेंट बोल्ट इसलिए जरूरी है क्योंकि ये पावर प्ले में भी बॉलिंग कर रहे हैं और डेथ में भी। ये दो प्लेयर दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हालांकि आवेश खान भी डेथ में है, लेकिन इनके विकेट लेने के चांसेस उतने ज्यादा नहीं होते हैं, फिर भी आप रोटेशन जरूर कर लीजिएगा। हैदराबाद के प्लेयर्स जो है वेन्यू का रिकॉर्ड कैसा है आपके सामने देख लीजिएगा। यहां से हेनरी क्लासेन का आठ मैच में उनसठ का एवरेज है, जो बेस्ट बेस्ट है मैं आपको बता देता हूं। एडेन मार्करम का नौ मैच में पैंतीस का एवरेज है। अभिषेक शर्मा का ग्यारह मैच में मात्र सत्रह का एवरेज है। ट्रेविस हेड का इकतीस का एवरेज है चार मैच में, ठीक है। कुछ खास नहीं नजर आ रहा है, बाकियों का भी ऐसे ही है। अगर हम विकेट्स की बात करें तो जयदेव उनादकट इस ग्राउंड पे आठ मैच में सत्रह विकेट लेके जा चुके हैं आठ मैच में। जयदेव उनादकट का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। टी नटराजन नौ में दस है। भुवनेश्वर कुमार का छियालीस में तैंतालीस विकेट है, तो कुछ खास नहीं है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको आगे के लिए हेल्प होगा। हैदराबाद का जो प्लेयर्स है हेड टू हेड में कौन अच्छा खेल के जा रहा है, तो यहां पर अभिषेक शर्मा का देखिए हेड टू हेड में चार मैच में मात्र अट्ठाईस का एवरेज है। ट्रेविस हेड नहीं खेले हैं हेड टू हेड में। अनमोल प्रीत का दो मैच खेले हैं, उन्नीस का एवरेज है। एडेन मार्करम तीन मैच खेले हैं, एट्टी नाइन का एवरेज है, लेकिन टोटल तीन मैच में एटी नाइन रन ही बनाए हैं, यह भी याद रखिएगा। दो मैच में मात्र सोलह का एवरेज है हेनरी क्लासन का। तो हैदराबाद के बैट्समैन का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं दिखाई दे रहा है राजस्थान रॉयल्स के अगेंस्ट, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आज गड़बड़ हो सकता है। अब्दुल समद और इन लोगों का रिकॉर्ड भी वैसे ही है, रन उतना नहीं है, बट देखते हैं। पैट कमिंस चार मैच में छह विकेट है और भुवनेश्वर कुमार का सोलह मैच में पंद्रह विकेट है। टी नटराजन का पांच मैच में चार विकेट है। जयदेव उनादकट का भी पांच मैच में चार विकेट है। ये है रिकॉर्ड इनका बॉलिंग का हेड टू हेड का। अब अगर एवरेज की बात करें तो दोस्तों आप निकाल लेना यहां से एवरेज, स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपके लिए हेल्प हो जाएगा। आपको ये फर्स्ट इनिंग का हो, सेकेंड इनिंग का रिसेंट फॉर्म, ये आईपीएल का रिकॉर्ड है और ये फर्स्ट इनिंग और सेकेंड इनिंग का आपको यहाँ पर जो दिखाई देगा वो है आपका एवरेज। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं हैदराबाद के प्लेयर बैटल, ये सामने आपके लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर कुछ खास नहीं है क्योंकि स्टार्टिंग वाले जो पावर प्ले हैं उनके कुछ रिकॉर्ड नहीं है, फिर भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। राजस्थान प्लेयर्स वेन्यू रिकॉर्ड, अब देखिएगा वेन्यू पे कौन कौन अच्छा खेला। अब देखिए जॉस बटलर वेन्यू पे चार मैच में मात्र उन्नीस का एवरेज है, इसीलिए बोला कि थोड़ा सा ना प्लेयर फ्लॉप होंगे जरूर। यशस्वी जायसवाल एक मैच में चौवन रन का एवरेज है, संजू सैमसन का छह मैच में बहत्तर का एवरेज है और रियान पराग का एक मैच में सात का एवरेज है। शिमरन हेटमायर का दो मैच में इकतीस, इकतीस रन बना के गए हैं। बॉल, बॉलर की बात करें, अश्विन पांच मैच में पांच विकेट, एक एक का एवरेज है। ट्रेंट बोल्ट चार मैच में तीन विकेट, आवेश खान दो मैच में एक विकेट, यूजी चहल छह मैच में सात विकेट और संदीप शर्मा सोलह मैच में पंद्रह विकेट है। वेन्यू का रिकॉर्ड है ये। अब बात कर लेते हैं हेड टू हेड में किसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो हेड टू हेड में जॉस बटलर बारह मैच में तीन सौ इक्यासी रन बत्तीस का एवरेज है। यशस्वी जायसवाल पांच मैच में इकतीस का एवरेज है। संजू सैमसन इक्कीस मैच में उनचास का एवरेज है। रियान पराग का छह मैच में चौबीस का एवरेज है और शिमरन हेटमायर का नौ मैच में अड़तीस का और रोवमैन पॉवेल एक मैच खेले हैं सड़सठ रन बनाए सड़सठ का एवरेज है। रविचंद्रन अश्विन अठारह मैच में ग्यारह विकेट हेड टू हेड में याद रखिएगा। ट्रेंट बोल्ट दस मैच में तेरह विकेट। आवेश खान का रिकॉर्ड अच्छा है हेड टू हेड में पांच मैच में आठ विकेट लेके गए हैं। लेकिन यूजी चहल उन्नीस मैच में अट्ठाईस विकेट है हेड टू हेड में, ठीक है। और संदीप शर्मा का नौ मैच में नौ विकेट है। तो अगर आप लोगों को रोटेशन में भी ग्रैंड लीग में अगर थोड़ा सा रिस्क चाहते होगे तो संदीप शर्मा को छोड़ के वाईजी चहल, ट्रेंट बोल्ट और आवेश खान, इन तीनों को ही शामिल कर लेना संदीप शर्मा को छोड़ के, अगर आप लोग रिस्क थोड़ा सा लेना चाहो तो, क्योंकि नौ मैच में नौ विकेट का है और आवेश खान का पांच मैच में आठ विकेट है हेड टू हेड में। अब यहां पर देखिए राजस्थान रॉयल्स के प्लेयर्स और head to head sorry stats जो आपके सामने दिखाई दे रहा है, आप लोग देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग सारा एवरेज यहां पर मैंने आपको दे दिया है। और राजस्थान टीम प्लेयर बैटल भी यहां पर दिया हुआ है। जॉस बटलर को भुवनेश्वर कुमार ने नौ इनिंग में पांच बार आउट किया है टी ट्वेंटी के अंदर और संजू सैमसन को सत्रह इनिंग में तीन बार आउट किया है भुवनेश्वर कुमार ने संजू सैमसन को, और रियान पराग को दो बार आउट किए हैं चार इनिंग में रियान पराग को टी नटराजन ने। दोस्तों आज के मैच में इन प्लेयर्स पर जरूर नजर रखिएगा जो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, Shimron Hetmyer, Rovman Powell, Y Chahal, Avesh Khan और जयदेव उनादकट। इन लोगों पर नजर जरूर रखिएगा, कहीं ना कहीं ये लोग ड्रीम टीम में आ सकते हैं। बड़े प्लेयर्स को रोटेट करते हुए इनके ऊपर आप लोग नजर रखिएगा। ये फिलहाल के लिए है सारी डिटेल्स जो मैं आपको बता दिया, बाकी का जो भी डिटेल होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। टेलीग्राम से जरूर जुड़ के रहिए और मैं टेलीग्राम पर मैच शुरू होने से पहले तक कंटिन्यू आपको वॉइस नोट से सारी चीजें बताऊंगा, जिससे आपको टीम बनाने में बहुत हेल्प होगी। I hope मेरी बात आप समझ रहे होंगे। पिन कमेंट में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।